आपको बतादे कि मामला थाना बाजपूर छेत्र के उत्राखंट के सीमा से सटे स्वार रामपूर ग्राम गोशिपूर निवासी खलील पहलवान पहट वर्षय पूत्र भूरा पट्ति काला के परधान रह चुके हैं दबंग के रुपे पहचान रखने वले खलील एहमद पहलवान रामपूर के जिला हिश्ट्री सीवर था सनीवार को वो आट बजे अपने खेश से लोड़ते समय खलील एहमद पहलवान मसवासी चोक से सटे एक बाग में रुग गया जहां पर कुछ लोग तास खेल रहे थे इसी के दोरा 12 लोगों को तमाचे खलील को फायर मत्थे पर जोग दिया गया है रामपूर के गोशिपूर निवासी खलील की पहचान छेत्र में एक चर्ची चेहरा है आप देख सकते हैं प्राइम बेकी न्यूस चैनल के लिए एक आसिपूर से आशिम अजहर की परकरे स्कूल के पीछ एक बाग है आज सूचना मिली कि उस बाग में कुछ लोग वहां पे तास केल रहे थे और उसके बाद गोली चली है उस गोली में खलील पहलवान नाम की बेक्तिक की मौत हो गई है घर में समय काफी मातम है फिलहाल पास उनको सब को पंचात नामा भर के पोस्माटम के लिए भेज दिया गया है इसमें दो तिन लोगों के नाम आ रहे हैं जिसमें एक आलम नाम की बेक्तिका है नाम मुख्यता आ रहा है पुलिस इसके लिए दवीसें देटी हैं लगाता है घरों से ये लोग भागे गया है इसमें घरवालों की ओर से तहरीर बेकर प्रात्मी के जल्दी के दडर्ज करने के अपर आंत इन लोगों के जल्दी गर्क्तरी स्बस्तिकी जाएगी पासकी मामला किस तरह बाद चित करने के उपरांत ही ये बात लिकल कर आएगी कि घटना के सहें में ऐसी कौन से परस्तितियां थी जिसमें की प्रदिवादी द्वारा आरूपी द्वारा गोली चलाई गई है घटना के कारूनों का भी तभी पता चल जाएगा कि इसके पीछे कोई परानी रंजिस ह है या वहां पर कोई सड़न ऑल्टरकेशन हुआ है फिलाल उस गोली कांट के कारण उनकी मौत हो चुकी है और इसमें हत्या का मुग्दमा पंजिकरत करने के बाद इनकी गरफतारी सुनस्चित की जाएगी